दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे bikaji food आईपीओ के बारे में। आपने इस कंपनी का नाम पहले भी सुना होगा, अभी इनका आईपीओ भी आ चुका है। आपको इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और अगर आप अप्लाई करते हैं तो कितने लिस्टिंग गेन आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगे, कितना प्रॉफिट आपको यहाँ पर होगा, तो यहाँ पर आपको इस वीडियो में सब कुछ जानने को मिलने वाला है और भी काफ़ी कुछ इस वीडियो में आपको पता लगने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहें। आईपीओ की बात की जाए तो आईपीओ 3 नवंबर 2022 को ऑलरेडी ओपन हो चुका है और 7 नवंबर 2022 को आईपीओ क्लोज हो जाएगा। यानी कि अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो 3 तारीख से लेकर 7 तारीख के बीच में आप कभी भी आईपीओ के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। आईपीओ की साइज़ की बात की जाए तो 881 करोड़ का साइज़ रखा गया है। फेस वैल्यू की बात करेंगे एक रुपये पर इक्विटी शेयर यहाँ पर रखी गई है। प्राइस बैंड की बात की जाए तो यहाँ पर दो सौ पचासी रुपये से लेकर तीन सौ रुपये के बीच में रखा गया है, यानी 285 से लेकर 300 रुपीज़। यानी कि अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो हमेशा आपको कट ऑफ प्राइस यानी कि जो हाईएस्ट प्राइस होता है उसी के ऊपर आपको आईपीओ में अप्लाई करना होता है। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो तीन सौ रुपये के प्राइस पर ही अप्लाई करें। लिस्टिंग की बात की जाए तो एनएसई और बीएसई दोनों के ऊपर हो जाएगी, यानी कि जो दोनों हमारे एक्सचेंज हैं एनएसई और बीएसई दोनों के ऊपर इसकी लिस्टिंग हो जाएगी। फ्रेश इशू की बात की जाए तो यहाँ पर ज़ीरो दिखाई दे रहा है और ये एक नेगेटिव पॉइंट है इस आईपीओ के अंदर। यहाँ पर सारा का सारा जो आईपीओ है वो ऑफर फॉर सेल के अंदर आने वाला है, यानी कि जो प्रमोटर हैं कंपनी के वो यहाँ पर माल अपना बेचना चाह रहे हैं और वही यहाँ पर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ऑफर फॉर सेल के अंदर आठ सौ इक्यासी करोड़ रुपए का आईपीओ आपके सामने लेकर ये कंपनी आई है। मिनिमम लॉट साइज की बात की जाए तो कम से कम आपको एक लॉट अप्लाई करना पड़ेगा, जिसके अंदर आपको 50 शेयर्स दिए जाएंगे और कम से कम अमाउंट की बात करें तो पंद्रह हज़ार रुपये कम से कम आपको एक लॉट के अंदर देने पड़ेंगे। यानी कि अगर आप एक लॉट अप्लाई करते हैं तो पंद्रह हज़ार रुपये आपको अपने बैंक अकाउंट के अंदर रख लेने हैं। मैक्सिमम आप तेरह लॉट अप्लाई कर सकते हैं रिटेल कैटेगरी के अंदर, जिसके अंदर आपको 650 शेयर दिए जाएंगे और इसकी मैक्सिमम अमाउंट जो है वो एक लाख पंचानवे हज़ार रुपये रहेगी। एक बार फिर से यहाँ पर आप देख सकते हैं 3 नवंबर 2022 को आईपीओ ओपन हो चुका है, 7 नवंबर 2022 को आईपीओ क्लोज हो जाएगा। अलॉटमेंट डेट की बात की जाए तो 11 नवंबर की अलॉटमेंट डेट है, यानी कि अगर आपको अलॉटमेंट मिलनी होगी तो 11 नवंबर तक आपको अलॉटमेंट मिल जाएगी। अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलती है तो 11 नवंबर को ही आपके पैसे आपके बैंक अकाउंट में रिफंड कर दिए जाएंगे। शेयर क्रेडिट डेट की बात की जाए तो 14 नवंबर 2022 की रखी गई है, यानी कि अगर आपको अलॉटमेंट मिल जाती है तो आपके डीमैट अकाउंट के अंदर 14 नवंबर 2022 को शेयर क्रेडिट कर दिए जाएंगे। लिस्टिंग की बात की जाए तो 16 नवंबर 2022 की रखी गई है, यानी कि स्टॉक मार्केट के अंदर 16 नवंबर को ये कंपनी लिस्ट हो जाएगी और उसके बाद आप इसमें बाय या सेल कर सकते हैं, ट्रेडिंग कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि आईपीओ का जीएमपी यानी कि ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है और आपको इस आईपीओ में अप्लाई करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा Dhan App के बारे में।
Dhan app आपके लिए लेकर आया है काफ़ी कमाल का फीचर जिसका नाम है मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी यानी कि एमटीएफ। इसके अंदर आपको फोर एक्स मार्जिन धन की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि ये फीचर खासकर उन लोगों के लिए बनाया गया है जो स्टॉक मार्केट के अंदर स्विंग ट्रेडिंग करते हैं या करना पसंद करते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपको पता लग जाता है कि रिलायंस का जो स्टॉक है आने वाले कुछ दिनों के अंदर 10 से 12 परसेंट ऊपर जा सकता है या 15 परसेंट ऊपर जा सकता है, लेकिन आपके पास उतने पैसे नहीं हैं कि रिलायंस के आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स खरीद सकें, तो उस केस में आप इस फीचर का यूज़ कर सकते हैं जिसका नाम है मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी यानी कि एमटीएफ। इसके अंदर आपको क्या होगा, 75% अमाउंट धन पे करेगा, सिर्फ 25% अमाउंट ही आपको देना है। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मुझे पता लग जाता है कि रिलायंस का जो स्टॉक है आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर ऊपर जा सकता है, लेकिन मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, तो आप एमटीएफ का यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर आपको सिर्फ 25% ही अमाउंट पे करना है, बाकी 75% अमाउंट धन पे करेगा। सिंपल आपको जो भी स्टॉक बाय करना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करना है, बाय के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर सबसे ऊपर आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, आपको एमटीएफ के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद क्वांटिटी डाल देना है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैं 100 शेयर बाय करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एमटीएफ का अगर मैं यहाँ पर सिलेक्शन करता हूँ तो यहाँ पर सिर्फ मुझे चौंसठ हज़ार छः सौ पैंतालीस रुपये देने पड़ेंगे। यानी कि अगर मान लीजिए आप 2 लाख रुपए के शेयर्स बाय करते हैं तो सिर्फ आपको 25,000 ही देने हैं, बाकी के 75,000 धन पे करेगा। लेकिन जो धन पे करेगा 75% अमाउंट, उसके ऊपर आपसे वो थोड़ा सा चार्ज भी लेगा। चार्जेस की बात की जाए तो चार्जेस ना के बराबर हैं, यानी बहुत ही कम चार्ज आपको देने हैं। यहाँ पर आप चार्जेस भी देख सकते हैं, यहाँ पर चार्जेस आपको देने पड़ेंगे। यहाँ पर आपको पर डे इंटरेस्ट देना पड़ेगा जो कि है 0.0438%, यानी कि इंटरेस्ट की बात की जाए तो बहुत ही कम इंटरेस्ट यहाँ पर आपसे लिया जा रहा है। खासकर ये फीचर उन्हीं लोगों के लिए बनाया गया है जो स्टॉक मार्केट के अंदर स्विंग ट्रेडिंग करना पसंद करते हैं। तो अगर आप इस फीचर का लाभ उठाना चाहते हैं तो धन के अंदर आपको अपना डीमैट अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। अकाउंट क्रिएट करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, सिर्फ 10 मिनट के अंदर आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं धन के अंदर, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो आपको जाना है सिंपल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां पर आपको एक लिंक मिलेगा। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे वहां पर आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं सिर्फ 10 मिनट के अंदर और स्टॉक मार्केट के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग की जर्नी को शुरू कर सकते हैं। तो फटाफट जाइए डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। अब वापस आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। bikaji IPO का जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वो अट्ठाईस रुपये से लेकर तीस रुपये के बीच में चल रहा है, यानी कि अगर आप आईपीओ में अप्लाई करते हैं तो 10 से 12 परसेंट के लिस्टिंग गेन आपको देखने को मिल सकते हैं, जो करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है 4 नवंबर 2022 का। ठीक है, तो 10 से 15 परसेंट के लिस्टिंग गेन आपको देखने को मिल सकते हैं।
अब बात करते हैं कि आपको इस आईपीओ में अप्लाई करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए। देखिए, कंपनी की बात की जाए तो कंपनी एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है और बीकाजी कंपनी का बात करें तो बीकाजी कंपनी एक अच्छी कंपनी है। तो अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको इस कंपनी में ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए। लेकिन अगर आप लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इस आईपीओ को आपको अवॉइड करना चाहिए। 10 से 12 परसेंट के लिए आपको रिस्क नहीं लेना चाहिए, क्योंकि 10 से 12 परसेंट के लिए मान लीजिए आप रिस्क तो ले लेते हैं, मार्केट में गिरावट शुरू हो जाती है तो इस आईपीओ के ऊपर भी फ़र्क पड़ेगा और आपका यहाँ पर लॉस भी हो सकता है। तो अगर आप लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आईपीओ को अवॉइड करें, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो आपको इस आईपीओ में ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को ज़रूर से दबाएं।